नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindiknowledgeshow में। तो दोस्तों, जो बाइडन के राष्ट्रपति चुने जाने के बाद तीन देशों का एक नेक्सस बनना शुरू हो चुका है। ये तीन देश हैं तुर्की, रूस और चीन। और इसमें शुरुआत की है तुर्की ने, क्योंकि तुर्की को पता है कि सबसे पहला नंबर अगर किसी देश का आएगा तो वो तुर्की का ही होगा, चीन और रूस तो बाद की बातें हैं। और इसी को लेकर तुर्की ने अपनी कोशिशें भी शुरू कर दी हैं। कोशिशें इतनी जोरों पर हैं कि इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगाइए कि अब से एक महीना पहले जब अर्मेनिया अजरबैजान का युद्ध था, अजरबैजान को सपोर्ट कर रहा था तुर्की और अर्मेनिया को रूस, तो तुर्की किसी भी हालत में झुकने को तैयार नहीं था, वो युद्ध खत्म करने के लिए राजी नहीं था। लेकिन अब आप स्क्रीन पर देखिए, एक आर्टिकल है जिसमें तुर्की ने रशिया से कहा है कि हमें जल्द से जल्द ये जो युद्ध है इसे खत्म करना होगा, इसको लेकर हम प्रयास शुरू कर रहे हैं कल से ही। जी हाँ, आज से ही मतलब कि वो प्रयास शुरू कर रहे हैं। और ये बड़ी बात है क्योंकि अभी तक युद्ध खत्म करने को लेकर दोनों देशों के बीच में ठनी हुई थी। एक तरफ से तुर्की झुकने को तैयार नहीं था, दूसरी तरफ से रूस झुकने को तैयार नहीं था। लेकिन अब दोनों देश बातचीत की टेबल पर आना चाहते हैं। इसके बहुत सारे कारण हैं, लेकिन सबसे बड़ा कारण है जो बाइडन। जी हाँ, जो बाइडन को कट्टर तुर्की और रूस का विरोधी माना जाता है। जी हाँ, रूस और तुर्की के बहुत ही कट्टर विरोधी रहे हैं और इसीलिए ये दोनों देश काफ़ी ज़्यादा घबराए हुए हैं, क्योंकि इन पर जो पिछले चार सालों में देखे तो ना तो रूस पर कोई बड़ा प्रतिबंध लगा, जिस वजह से उसकी इकोनॉमी थोड़ा सा रिकवर होना शुरू हो गई है। वहीं बात करें तुर्की, तुर्की ने इतने बड़े बड़े कदम उठाए, उसके खिलाफ कुछ नहीं हुआ। नहीं तो अमेरिका तो तुर्की को कंट्रोल करता है पूरी तरीके से। लेकिन पिछले कुछ चार सालों में ट्रंप ने तुर्की के जो पेंच थे वो ढीले छोड़ दिए थे, उन्हें कसा नहीं था पूरी तरीके से। लेकिन जो बाइडन पहले ही कह चुके हैं कि तुर्की का इलाज सबसे पहले होगा, तुर्की का नंबर सबसे पहले आना निश्चित है। ऐसे में रूस और तुर्की को सबसे बड़ी चिंता है इनकी अर्थव्यवस्था की, क्योंकि जो काम सबसे पहले अमेरिका करेगा दोनों की अर्थव्यवस्था को बर्बाद करेगा, खास करके तुर्की की अर्थव्यवस्था को बुरी तरीके से बर्बाद कर देगा। और इन्हें बचाने का एक ही तरीका लग पता है रूस को भी और तुर्की को भी, वो है चाइना। अगर ये चाइना के साथ मिलकर एक अलायंस बना लेते हैं तो कहीं ना कहीं चीन की मदद से ये अपनी अर्थव्यवस्था को खड़ा रख सकते हैं, जो इनके लिए काफ़ी मददगार होगा। वहीं चाइना को भी पता है कि इस समय उसके सपोर्ट में जितने ज़्यादा से ज़्यादा देश आए उतना उसके लिए अच्छा है, क्योंकि आज की तारीख में कुछ गिने चुने देश ही हैं जो चीन को सपोर्ट कर रहे हैं। इसकी बानगी हाल ही में यूएन में हुए एक चुनाव में भी दिखी, जब भारत को हराने के लिए चीन ने पूरा दम लगा दिया, लेकिन भारत इतने तगड़े तरीके से इलेक्शन जीत के आया, तो उससे पता चलता है कि चीन आज कहाँ स्टैंड करता है, दुनिया में कोई उसे समर्थन नहीं दे रहा। तो वो तुर्की और रूस के साथ मिलकर एक बड़ा अलायंस बना सकता है ताकि इनकी मदद हो जाएगी और साथ में यहाँ पर चीन की मदद हो जाएगी कि उसे बड़े देशों का समर्थन अच्छी तरीके से मिल जाएगा। वहीं चीन को सबसे बड़ा फायदा दिख रहा है रूस के समर्थन का, क्योंकि रूस अभी भी हेजिटेट करता है कि पूरी तरीके से सपोर्ट नहीं करता वो चीन को, कहीं ना कहीं उसे भारत का थोड़ा सा लगता है। लेकिन अगर जो ये अगर तीनों देशों का अलायंस बनता है तो वो पूरी तरीके से शिफ्ट हो जाएगा चाइना की तरफ। ऐसे में भारत को भी बहुत ध्यान से चीज़ों को एनालाइज करना होगा, क्योंकि चलिए तुर्की के खिलाफ तो कार्रवाई हो जाए, ये तो भारत के लिए खुशी की बात होगी, क्योंकि अर्दोगान ने भारत को हर जगह बदनाम करने की कोशिश करी है, चाहे वो यूनाइटेड नेशन हो, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन का ग्रुप हो, हर जगह भारत को बदनाम करने की कोशिश करी है कश्मीर के मुद्दे पर। तो उसके खिलाफ जितनी कार्रवाई हो वो भारत के लिए अच्छा है, लेकिन रूस के खिलाफ कार्रवाई अगर होती है तो रूस डेफिनेटली शिफ्ट होगा चाइना की तरफ और ज़्यादा और ज़्यादा चाइना पर डिपेंडेंट होगा, और यह भारत के लिए अच्छा नहीं होने वाला। वहीं चीन के खिलाफ भी अगर कुछ होता है तो भारत को कोई भी इशू नहीं है। बस चीन पर जो अभी तक कंट्रोल करके रखा है अमेरिकी सेना ने, खास करके दक्षिण चीन सागर वाले इलाके से, वहां पर कंट्रोल बना रहना चाहिए, वहां पर दबाव बना रहना चाहिए, नहीं तो फिर अगर वहां से दबाव खुलता है तो फिर वो हिंद महासागर में निश्चित तौर पर घुसेगा। तो यहाँ पर भारत को बहुत ही अच्छी तरीके से एनालाइज करके चीज़ों को आगे बढ़ना होगा और अमेरिकी सरकार में अपना इन्फ्लुएंस बनाना होगा, जैसा कि हमारा ट्रंप सरकार में बना हुआ था। आपका क्या मानना है इस पर कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you for watching video.